पर जैसे ही वो सेलिंग price बढ़ाता है उसकी डिमांड घट जाती है। एक व्यापारी कैसे कैसे अपने business को बचा पाता है। अपने price में हमने कोई परिवर्तन नहीं किया लेकिन फिर भी हमारा profit बढ़ गया। अगर आप ये समझ गए कि कॉस्ट price कैसे घटेगा तो profit आसानी से बढ़ जाएगा। हाय फ्रेंड्स, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, business trainer, corporate trainer, motivational speaker and CEO Metas Overseas Limited. आप सभी का स्वागत करता हूं आज के इंफॉर्मेटिव वीडियो में। फ्रेंड्स, आप जानते हैं कि अर्थव्यवस्था में, इकोनॉमी में इस समय बहुत अधिक रिसेशन है और कंपटीशन है, और कंपटीशन के इस दौर में एक व्यापारी कैसे कैसे अपने business को बचा पाता है ये समझना भी बहुत ज़रूरी है। कई बार ये देखा गया है कि एक व्यक्ति अपने business में अपने profit को बढ़ाना चाहता है और उसको लगता है कि अगर मैंने सेलिंग price बढ़ाया तो मेरा profit बढ़ जाएगा, पर जैसे ही वो सेलिंग price बढ़ाता है उसकी डिमांड घट जाती है। तो आज हम इस विषय पर बात करेंगे कि हम ऐसा क्या करें जिसमें हम बिना कीमत को बढ़ाए अपने profit margin को बढ़ा लें। मतलब how to grow profit without increase in price. अपने price में हमने कोई परिवर्तन नहीं किया लेकिन फिर भी हमारा profit बढ़ गया, इस विषय पर हम बात करने वाले हैं। तो इस बात को समझने के लिए ना सबसे पहले हमें यह समझना जरूरी है कि profit होता क्या है। profit होता है selling price minus cost price. आप किसी भी प्रोडक्ट या सर्विसेज को किस कॉस्ट पर बेच रहे हैं और किस कॉस्ट पर उसका प्रोडक्शन हो रहा है या वो सर्विस आप प्रोवाइड कर रहे हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लेते हैं, मान लिया आपकी टॉय शॉप है और टॉय की मैन्युफैक्चरिंग आप करते हैं। मैन्युफैक्चरिंग की एक कॉस्ट होती है, उसके बाद मार्केट में उसको सेल करते हैं। मैं कहता हूँ एक टॉय को आप हंड्रेड रुपी का सेल करते हैं और उसकी कॉस्ट आपको सिक्सटी रुपी आती है। इसका मतलब आपको मिलने वाला जो profit है वो फोर्टी रुपी है। फाइन। आप ये चाहते हैं कि मेरा profit बढ़ जाए तो उसके दो तरीके हैं। पहला तरीका क्या कहता है कि हम इस सौ रुपये के price को एक सौ बीस रुपये कर दें और कॉस्ट हमारी वही रहे और हमारा profit साठ रुपये हो जाए। लेकिन कंपटीशन के इस दौर में अगर आपने अपने price को बढ़ाया तो ऑटोमेटिकली आपकी सेल घट जाएगी और घटी हुई सेल से आप अपनी कॉस्ट को भी कवर नहीं कर पाएंगे। दूसरा तरीका क्या है कि सौ रुपये का जो price था वो सौ रुपये का सेम है, लेकिन जो साठ रुपये की हमारी कॉस्ट थी उसको अगर हम पचास रुपये पर लेकर आ जाएं तो हम आसानी से अपने profit को चालीस से बढ़ाकर पचास कर सकते हैं। या अगर हम अपनी कॉस्ट को चालीस रुपये लेकर आ जाएं तो आसानी से अपने profit को बढ़ा सकते हैं। मतलब हमने कीमत में भी कोई परिवर्तन नहीं किया और हमारा profit भी बढ़ गया। इसके लिए ज़रूरी है कि हम अपने business में अपने कॉस्ट price को कैसे घटाएं, इस बात को समझ जाएं। अगर आप ये समझ गए कि कॉस्ट price कैसे घटेगा तो profit आसानी से बढ़ जाएगा। तो चलिए इसी बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि भाई कॉस्ट होती क्या है। कॉस्ट जो होती है ना वो दो चीज़ों का कॉम्बिनेशन है, एक है फिक्स कॉस्ट और दूसरी वेरिएबल कॉस्ट। फिक्स कॉस्ट का मतलब वो है जिसमें आपके प्रोडक्शन करने से या ना करने से या प्रोडक्शन बढ़ा देने से आपकी लागत पर कोई प्रभाव पड़ने वाला नहीं है। उदाहरण के लिए आपकी फैक्ट्री का जो रेंट है वो पचास हज़ार रुपये है, फिफ्टी थाउजेंड आप रेंट पे करते हैं। अगर आप एक लाख प्रोडक्ट बना रहे हैं तो आपकी कॉस्ट पर प्रोडक्ट जो रेंट की आ रही है वो आ रही है पचास हज़ार बटे में एक लाख, मतलब पचास पैसे की आपकी कॉस्ट तो केवल रेंट के रूप में आपके पास आ जाती है। आप, मैंने आपको कहा कि फिक्स कॉस्ट में आपको कोई परिवर्तन नहीं करना है ना, लेकिन उसके बावजूद भी आपकी जो प्रोडक्शन कॉस्ट है वो कम हो जाए, इस बारे में मैं आपको पूरा डिटेल समझाने वाला हूँ। तो पहले समझ लेते हैं फिक्स कॉस्ट क्या होती है। जैसे आपका रेंट हो गया, आपका इंश्योरेंस, आपकी फैक्ट्री का इंश्योरेंस चाहे प्रोडक्शन दस यूनिट का करें, सौ का करें, हज़ार का करें, लाखों प्रोडक्ट बनाएं तब भी आपका इंश्योरेंस सेम रहने वाला है। लोन की रीपेमेंट, आपने अपने फैक्ट्री से संबंधित, प्रोडक्शन से संबंधित, business से संबंधित जो भी लोन लिया है उसको आप रीपे कर रहे हैं, आपकी ईएमआई उतनी रहने वाली है, है ना। परमानेंट स्टाफ सैलरी, बहुत सारा स्टाफ ऐसा है जो परमानेंट आपके पास रहता है, चाहे प्रोडक्शन हो या ना हो या बहुत ज़्यादा हो, उतना स्टाफ तो आपको चाहिए ही चाहिए, तो वो भी फिक्स कॉस्ट का पार्ट है, ठीक है ना। <clears throat> प्रॉपर्टी टैक्सेस, आपकी जो फैक्ट्री का टैक्स है, रेंट है, वो सारा सब कुछ क्या है, प्रॉपर्टी टैक्सेस, जितने भी जितने भी तरह के टैक्सेस जो फिक्स आप पे कर रहे हैं वो आपके उतने लगने वाले हैं। इसके अलावा फिक्स्ड ऑपरेटिंग ओवरहेड्स, जैसे आपकी जनरल लाइटिंग हो गया, आपका सिक्योरिटी गार्ड हो गया, बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं जो फिक्स आपको देने हैं, है ना, तो वो सारी कॉस्ट होती है फिक्स कॉस्ट। अब ये वेरिएबल कॉस्ट क्या है? वो कॉस्ट जो प्रोडक्शन के बढ़ने और घटने के आधार पर बढ़ती है और घटती है उसको वेरिएबल कहते हैं, मतलब वेरिएशन है उसमें बहुत ज़्यादा। जैसे रॉ मटेरियल, अगर आप जीरो प्रोडक्शन कर दें तो रॉ मटेरियल की रिक्वायरमेंट भी जीरो हो जाएगी। अगर आप वन थाउजेंड प्रोडक्ट बनाएं तो वन थाउजेंड के अकॉर्डिंग ही आपको रॉ मटेरियल भी चाहिए। एक लाख बनाएंगे तो एक लाख के अकॉर्डिंग चाहिए, मतलब ये वेरिएबल है। प्रोडक्शन बढ़ेगा तो कॉस्ट बढ़ेगी, प्रोडक्शन घटेगा तो कॉस्ट घटेगी, प्रोडक्शन जीरो हो जाएगा तो कॉस्ट भी जीरो हो जाएगी। इसके अलावा पीस रेट लेबर, अब पीस रेट लेबर का मतलब क्या है? बहुत सारी फैक्ट्रीज में ना प्रोडक्शन जो है वो सैलरी बेस्ड लेबर से नहीं कराया जाता, पीस बेस्ड लेबर होती है कि एक पीस का फॉर एग्जांपल वन रुपी वो पे कर रहे हैं लेबर कॉस्ट, हज़ार पीस बनाएंगे तो हज़ार रुपये, दस हज़ार बनाएंगे तो दस हज़ार, जितने बनाएंगे उसके हिसाब से, ठीक है। <clears throat> प्रोडक्शन सप्लाईज, प्रोडक्शन से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें हैं जो सप्लाई में लगती हैं हमारी, वो सारी कॉस्ट भी वेरिएबल होती हैं। कमीशंस, हम sales एजेंट को कमीशन पे करते हैं, वो भी हमारी वेरिएबल कॉस्ट है, जितनी ज़्यादा सेल होगी उतना कमीशन ज़्यादा आपको पे करना पड़ेगा। डिलीवरी कॉस्ट, एक मटेरियल को डिलीवर करना, दस मटेरियल को डिलीवर करना, दस हज़ार मटेरियल को डिलीवर करना, उसी रेशो में अनुपातिक जो लेबर कॉस्ट है वो बढ़ती जाती है। पैकेजिंग सप्लाईज, आपकी पैकेजिंग की जितनी कॉस्ट है वो भी सौ प्रोडक्ट को पैक करना, दो सौ को करना, पाँच सौ को करना, उतना पैकेजिंग कॉस्ट बढ़ती चली जाएगी, ठीक है ना। Production electricity cost, production electricity cost का मतलब क्या हो गया, आप जो फैक्ट्री में मशीनरी चला रहे हैं, जब मशीनरी ज़्यादा चलेंगी तो आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल भी ज़्यादा आएगा। एक बेयर मिनिमम होता है जिसको हम वेरिएबल कॉस्ट में डालते हैं, फिक्स कॉस्ट में डालते हैं, बाकी सारा वेरिएबल कॉस्ट में होता है। तो सबसे पहले आपको ये समझना जरूरी है कि आपके business की कौन कौन सी फिक्स कॉस्ट है और कौन कौन सी वेरिएबल कॉस्ट है। अब इसके बाद हमें करना क्या है, हमें वही सेम फार्मूला फोकस करना है कि हमारा कॉस्ट price जो मान लीजिए चालीस रुपये आ रहा था वो किसी तरह से तीस हो जाए या पच्चीस हो जाए। अगर हम कॉस्ट को घटा पाएंगे तो सेम सेलिंग price होने के बाद भी हमारा जो profit है वो बढ़ता चला जाएगा। साठ है तो चालीस अगर कॉस्ट है तो साठ रुपये आ रहा है, तीस कॉस्ट है तो सत्तर रुपये आ रहा है, पच्चीस कॉस्ट है तो पचहत्तर रुपये आ रहा है। हमें यही काम करना है, इसी को फोकस करना है। अब इसको फोकस करने का तरीका क्या है कि सबसे पहले जो हमारी फिक्स कॉस्ट है उसको हम प्रपोर्शनेट घटा दें। ध्यान से समझिएगा, मैंने कहा प्रपोर्शनेट घटा दें, अनुपातिक रूप में घटा दें। जैसे मान लीजिए आपका रेंट पचास हज़ार रुपये है और आप एक लाख प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर रहे हैं तो आपकी जो कॉस्ट आ रही है वो पचास पैसे पर पीस के हिसाब से आपको आ रही है। अब आपको करना है कि अगर आपका प्रोडक्शन मान लीजिए दो लाख हो जाता है, अभी आपका प्रश्न नहीं होगा कि सर प्रोडक्शन तो बढ़ा देंगे, सेल तो है नहीं, तो सेल की बात हम sales के वीडियो में करेंगे। यहाँ हम बात करें कॉस्ट कैसे कम करनी है। अब आपकी कॉस्ट कितनी हो गई, पच्चीस पैसे पर प्रोडक्ट, है ना। अगर आपका प्रोडक्शन मान लीजिए इसी रेशो में बढ़ता चला जाए तो आपका जो रेंट का जो एवरेज कॉस्ट पर पीस है वो घटता चला जाएगा, जबकि आपका रेंट फिक्स है। तो अब ये बात आप समझ गए कि फिक्स कॉस्ट जो फिक्स रहने वाली है पर प्रोपोर्शनेट रेशो पर प्रोडक्ट जब घटेगी तो आपका profit वॉल्यूम बढ़ता चला जाएगा। यही बात इंश्योरेंस पर है, चाहे ये एग्जांपल ले लीजिए, यही बात लोन रिपेमेंट पर है, यही बात इन सभी पर है। मतलब हमें क्या करना है, कुल मिलाकर अपनी प्रोडक्शन को increase करना है। जैसे ही आप अपनी प्रोडक्शन को बढ़ाएंगे वो बढ़ी हुई प्रोडक्शन से एवरेज प्रोपोर्शनेट ये जो है वो कम हो जाएगा। आपसे आपने एक से दो लाख किया, टोटल मान लेते हैं आपका टोटल फैक्ट्री का खर्चा है पाँच लाख रुपए और आप पाँच लाख ही प्रोडक्ट बना रहे हैं तो एक रुपये पर पीस आपकी फिक्स कॉस्ट है। अगर आप दस लाख प्रोडक्ट बना रहे हैं तो पचास पैसे है। इसी रेशो में आप कैलकुलेट करते जाएं। हमें क्या करना है, हमें अपनी प्रोडक्शन को increase करना है और प्रोडक्शन increase करने के लिए जब हम प्रोडक्शन को increase करेंगे तो बहुत बड़ा प्रभाव वेरिएबल कॉस्ट पर भी होने वाला है। अनुपातिक रूप में वेरिएबल कॉस्ट भी घट जाएगी। जैसे आप मान लीजिए रॉ मटेरियल परचेज करते हैं, आप हज़ार पीस के हिसाब से रॉ मटेरियल परचेज करते हैं और आपको रेट मिलता है दो रुपये पर पीस के हिसाब से, तो मतलब दो हज़ार रुपये खर्चा आता है आपका। और इसको लाने के लिए जो आपकी ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट लगी है वो लगती है मान लीजिए सौ रुपये, मतलब आपको जो एवरेज ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है वो सौ रुपये इसमें जुड़ जाएगी, इक्कीस सौ रुपये हो जाएगा। लेकिन अगर उसी गाड़ी में आप एक हज़ार की जगह बारह सौ पीस लेके आते हैं और सौ रुपये ही खर्च होता है तो एवरेज जब आप निकालेंगे तो आपका जो कॉस्ट है वो कम हो जाएगा। मतलब रॉ मटेरियल की क्वांटिटी ज़्यादा खरीदने की वजह से उसको फैक्ट्री तक लाने की कॉस्ट भी कम हो जाती है। और कई बार जब आप रॉ मटेरियल ज़्यादा क्वांटिटी में खरीदते हैं तो आपका सप्लायर भी आपको रेट घटा कर दे देता है, डिस्काउंटेड price दे देता है। या आप कैश पेमेंट करके अगर रॉ मटेरियल खरीदते हैं तो हो सकता है जिसको उधार माल देता है उससे सस्ता मटेरियल आपको मिलता है, जल्दी मटेरियल आपको मिलता है। तो हमें क्या करना है, रॉ मटेरियल की बाइंग कॉस्ट को अगर हमें कम करना है तो या तो हम कैश पेमेंट करें, या हम क्वांटिटी ज़्यादा बढ़ाएं, या हम जो उसका परचेजिंग टाइम है वो बहुत फास्ट कर दें। मान लो आपने रॉ मटेरियल खरीदा, दो दिन फैक्ट्री ऑफ रहती है या दो दिन फैक्ट्री का प्रोडक्शन नहीं हो रहा है, तो वहाँ पर आपकी बहुत बड़ी कॉस्ट लग रही है। इसलिए हमें क्या करना है, रॉ मटेरियल की कॉस्ट को घटाना है। उसके अलावा पीस रेट लेबर से आपको लगता है कि ये जो लेबर है ना, ये तो पीस के हिसाब से काम कर रही है, अगर ये एक हज़ार पीस बनाएगी तो एक रुपये के हिसाब से एक हज़ार रुपये तो चार्ज करेगी, तो हमें क्या फ़र्क पड़ रहा है, ये पाँच सौ बनाए तो मुझे क्या फ़र्क पड़ता है, तो पाँच सौ रुपये चार्ज करेगी। नहीं, अगर आप पीस बेस्ड लेबर भी पे कर रहे हैं और उसके बाद भी अगर आपका प्रोडक्शन घट रहा है तो जो फिक्स कॉस्ट आप पे कर रहे थे उसका बर्डन आपके ऊपर बढ़ रहा है। इसीलिए ज़रूरी क्या है, पीस बेस्ड लेबर होने के बाद भी हमें प्रोडक्शन की क्वालिटी और क्वांटिटी को increase करना है। जब पीस बेस्ड लेबर ज़्यादा प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेगी तो आपका जो रेंट है प्रोपोर्शनेट कम हो जाएगा, आपके सारे खर्चे जितने भी थे फिक्स्ड फिक्स्ड कॉस्ट वो सारे अनुपातिक रूप में आपके ऊपर कम हो जाएंगे। इसीलिए पीस बेस्ड लेबर होने के बाद भी अगर आप उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाते हैं, जैसे अच्छी मशीनरीज लगाते हैं, एडवांस मशीन लगाते हैं, फास्ट मशीन्स लगाते हैं, या जो अपनी प्रोडक्शन लाइन है उसको इस तरह से डिज़ाइन करते हैं कि जहाँ पर टाइम कम वेस्ट होता है, एक के बाद एक के बाद एक के बाद लगातार प्रोडक्शन में मटेरियल आगे चलता जाता है, तो वहाँ पर भी हमारी कॉस्ट घट जाती है एवरेज। साथ में प्रोडक्शन सप्लाईज, प्रोडक्शन से रिलेटेड बहुत सारी ऐसी सप्लाई से रिलेटेड चेन होती है पूरी, जिसको हम ठीक तरीके से अगर मेंटेन करें तो हम प्रोडक्शन कॉस्ट को आसानी से घटा सकते हैं। उदाहरण के लिए मान लीजिए आपका एक प्रोडक्ट बनता है, उसकी फिनिशिंग एक जगह पर होती है, कटिंग फिनिशिंग एक जगह होती है, और उसकी पैकेजिंग के लिए दूसरी जगह जाना पड़ता है, और वहाँ फिर आपको ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट पे करनी पड़ती है। अगर वो फैक्ट्री या वो यूनिट आपके बिल्कुल पास में हो या उसी यूनिट में हो तो आपकी जो प्रोडक्शन सप्लाई कॉस्ट है ना वो भी घट जाएगी। इसीलिए ज़रूरी है प्रोडक्शन सप्लाई को फोकस करना। कमीशन एजेंट्स जो होते हैं ना, अगर उनको बल्क में सेल मिल जाती है, बल्क में मटेरियल मिल जाता है, तो वो कम परसेंटेज पर भी ज़्यादा काम करने के लिए तैयार हो जाते हैं। उदाहरण के लिए अगर आप किसी sales कमीशन एजेंट को एक लाख के सेल पर दस परसेंट कमीशन दे रहे हैं और दस हज़ार रुपये दे रहे हैं, आप बोलो कि अगर मुझे पाँच लाख की सेल लेके आएंगे तो हम आपको प्रपोर्शनेट एक्स्ट्रा बेनिफिट ये देने वाले हैं, जिसकी वजह से आपको लगेगा कि मैंने कमीशन ज़्यादा पे किया, लेकिन अनुपातिक कॉस्ट हर एक चीज़ की आपके ऊपर घट जाएगी। When you pay more commission then you sell more product, और ज़्यादा सेल करते हैं तो ज़्यादा प्रोडक्शन भी होती है, और ज़्यादा प्रोडक्शन होती है तो एवरेज कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घट जाती है। नेक्स्ट जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है डिलीवरी कॉस्ट। अगर आप डिलीवरी कॉस्ट में भी ज़्यादा मटेरियल सप्लाई करेंगे तब भी आपकी एवरेज कॉस्ट कम हो जाएगी। मान लीजिए एक ऑटो से आप मटेरियल भेजते हैं और एक हज़ार पीस भेजने के लिए आपको एक हज़ार रुपये खर्चा लगता है, लेकिन अगर आप बारह सौ पीस भेजते हैं तो भी खर्चा एक हज़ार रुपये ही लगता है, तो आपकी एवरेज कॉस्ट कम हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पर डिलीवरी कॉस्ट पर हमें अच्छे से फोकस करना है। पैकेजिंग कॉस्ट, किसी भी मटेरियल को पैकेज करने में, पैक करने में जो कॉस्ट आती है ना, अगर वो भी घट जाए तो भी हमारा profit बढ़ सकता है। और पैकेजिंग कॉस्ट कैसे घटा सकते हैं कि आप ज़्यादा क्वांटिटी को एक साथ पैक कर सकते हैं, या पैकेजिंग के नए तरीके का इस्तेमाल कर सकते हैं, या पैकेजिंग के मटेरियल को कैसे हम एडवांस तरीके से समझ पाएँ और उसको ठीक तरीके से डिज़ाइन कर पाएँ कि हमारी कॉस्ट ऑफ पैकेजिंग कम हो जाए, तो भी आप ज़्यादा पैसे बचा सकते हैं। प्रोडक्शन इलेक्ट्रिसिटी कॉस्ट, अगर आपकी लेबर एफिशिएंट है तो वो फास्ट प्रोडक्शन करेगी, अगर फास्ट प्रोडक्शन करेगी तो सेम मशीनरी आपको ज़्यादा आउटपुट देगी। कहते हैं कि एक लेबर जो अनस्किल्ड है वो सेम मशीन पर नंबर ऑफ पीसेस कम बनाती है, लेकिन मशीन चलने की कॉस्ट सेम होती है। ठीक उस तरह से अगर आपकी प्रोडक्शन कॉस्ट में आपकी जो लेबर है वो एफिशिएंट होगी तो मशीनरी से सेम टाइम में सेम इलेक्ट्रिसिटी के खर्चे में ज़्यादा मटेरियल प्रोड्यूस करेगी। कुल मिला के जो सारी बातें मैं आपको कहने वाला हूँ वो यही बात है कि किस तरह से आप अपनी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाएं, कॉस्ट price को कैसे घटाते जाएं। कॉस्ट price घटेगा तो profit ऑटोमेटिकली increase होगा। इसीलिए कंपटीशन, रिसेशन एंड कंपटीशन के इस टाइम में सबसे ज़्यादा आपको फोकस करना है कि कैसे हम कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को घटाएं। कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन घटेगा तो profit वॉल्यूम बढ़ेगा। ये बहुत सारे ऐसे तरीके हैं जो अपने business में इंप्लीमेंट कर सकते हैं। अब बात रही sales को बढ़ाने की, तो sales को बढ़ाने के लिए marketing एंड sales प्रमोशन की बहुत सारे Videos हमारे इस चैनल पर दी हुई हैं। अप सेलिंग कैसे करें, क्रॉस सेलिंग कैसे करें, sales का वॉल्यूम ज़्यादा लाने के लिए कंज्यूमर को फॉलोअप कैसे करें, फॉलोअप करने के लिए डेटा का increase कैसे करें, वो होगा marketing का पार्ट। उससे रिलेटेड भी बहुत सारे Videos हैं, वो Videos के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएंगे, उनको देखें, सीखें, समझें और सबसे इंपॉर्टेंट बात अपने business में इंप्लीमेंट करें। फ्रेंड्स, मेरे जीवन का उद्देश्य कि भारत के हर घर से एक सफल और प्रोफेशनल बिजनेसमैन तैयार हो सके, इसीलिए अपने business टाइम से बहुत सारा वैल्यूएबल टाइम मैं आप लोगों के लिए निकालता हूं ताकि आप चीज़ों को सीखें और समझें। फ्रेंड्स, यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न हो तो वो प्रश्न मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं dr. Amit Maheshwari आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।